दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है class 10th के छात्रों के लिए जो UP board exam की तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि अब की बार आपके UP board exam जो है फरवरी माह में होंगे, इसलिए बहुत अच्छी तरीके से आप लोग तैयारी कर लीजिए। दोस्तों आज मैं उन प्रश्नों को लेकर आया हूँ, उन रचनाओं को लेकर आया हूँ जो कि पिछले पाँच छः साल से लगातार पूछे गए हैं। तीस ऐसे अत्यधिक महत्वपूर्ण रचनाएं हैं और इनके लेखक का नाम भी लिख, लिखा है मैंने, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। और ये रचनाएं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ इन रचनाओं को आप एक अलग कॉपी में लिख कर इसको तैयार कर लीजिए और आप पहले से भी याद करिए। और एग्जाम जब आप एग्जाम देने जाएंगे उससे थोड़ा सा पहले, मतलब दो तीन चार घंटे पहले इन रचनाओं को देख कर जाना। अगर रचनाएं ना आए ना उसके बाद आप मुझे बताना। तो इन रचनाओं को अच्छी तरीके से याद कर लेना। चलिए देखते हैं, ये रचनाएं लगातार पूछी गई हैं। देखिए पहली रचना हमारी क्या है, आवारा मसीहा। आवारा मसीहा किसकी रचना है? विष्णु प्रभाकर जी की है। और कौन सी विधा की है? विधा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। विधा ये है जीवनी विधा की। किस विधा की है दोस्तों? जीवनी विधा की। तो विधा आप लोग बहुत अच्छी तरीके से याद कर लेना, रचनाएं याद कर लेना, विधा भी याद कर लेना। दूसरी हमारी है मेरी जीवन यात्रा। कौन सी है? मेरी जीवन यात्रा, ये है राहुल सांकृत्यायन। और तीसरी जो है यात्रा के पन्ने, ये किसकी है? ये भी है राहुल सांकृत्यायन। दोस्तों अभी मैं आपको एक छोटा सा बहुत ही अच्छी चीज़ बताने वाला हूं जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी, वो भी रचना के लिए। रचना मैं आपको कुछ ऐसी रचनाएं बताऊंगा, बीच में ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी बोर्ड एग्जाम के लिए। देखिए अगली रचना हमारी क्या है, चौथी रचना रानी केतकी की कहानी। क्या है? रानी केतकी की कहानी, मुंशी इंसा अल्लाह खान ने इसको लिखा है। अगला है ठलुआ क्लब, जिसको लिखा है ठलुआ क्लब को किसने लिखा? गुलाब राय। उसके बाद मेरी असफलता, इसको भी बाबू गुलाब राय ने लिखा था। किसने लिखा था? बाबू गुलाब राय ने लिखा था। चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है? क्वेश्चन नंबर हमारा है सातवां, नहीं सातवां नंबर है अशोक के फूल। अशोक के फूल, इसके रचयिता कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। उसके बाद आठवां है बाण भट्ट की आत्मकथा। क्या है? बाण भट्ट की आत्मकथा, इसके भी रचयिता है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। उसके बाद है माटी की मूर्तें, बहुत इंपॉर्टेंट रचना, कई बार आई है, इसको I am P कर लेना। I am P तो सभी है लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये किसकी है? राम वृक्ष बेनीपुरी। सूरज का सातवां घोड़ा धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती की सभी रचनाएं याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। लहरों के राजहंस, अगला क्या है? लहरों के राजहंस, ये किसकी है? लहरों के राजहंस है मोहन राकेश। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भाई कई बार पूछी गई है। ये है हरिवंश राय बच्चन की।
और देखिए मैं आपको बताने वाला था कुछ कि जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और मुंशी प्रेमचंद, उसके बाद कौन सी महादेवी वर्मा, इनकी आपको पूरी की पूरी रचना याद करनी होगी, क्योंकि यही आपको मैं बता रहा था बोर्ड एग्जाम के लिए। इनकी पूरी की पूरी अगर आप रचनाएं पूरी नहीं तो दस रचनाएं तो हर एक लेखक की याद कर लेना, चारों की दस दस, तभी आपको आ-, आप आसानी से बोर्ड एग्जाम में नंबर अचीव कर पाएंगे। अगली हमारी कौन सी है? किन्नर देश में, बहुत इंपॉर्टेंट रचना है, राहुल सांकृत्यायन की ये भी है। चांद और टूटे हुए लोग धर्मवीर भारती की है। पंद्रह नंबर है आषाढ़ का एक दिन, मोहन राकेश की है। गेहूं और गुलाब, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, राम वृक्ष बेनीपुरी की है। गुनाहों का देवता, इसको तो जितना इंपॉर्टेंट कहें कम है भाई साहब, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी गई, इस साल भी पूछी जा सकती है। अगला है कलम का सिपाही, अमृत राय, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए भी जितना कहें कम है। ये इसमें सभी रचनाएं इंपॉर्टेंट है यार, इस इंपॉर्टेंट रचना ही मैं लेकर आया ही हूँ, वरना लाता ही नहीं। उसके बाद उन्नीस नंबर देखिए क्या है, पथ के साथी, महादेवी वर्मा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। महादेवी वर्मा की सारी रचना याद कर लेना, निहार, नीरजा, रश्मि, यामा, जितनी भी रचनाएं अतीत के चलचित्र और भी कई रचनाएं हैं। उसके बाद क्या है, कुटज, कुटज किसकी रचना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रचना है भाई साहब, कुटज। उसके बाद अतीत के चलचित्र अभी मैंने आपको बताया महादेवी वर्मा जी की है। मैला आंचल, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। मैला आंचल किसकी है, फरी-, फणीश्वरनाथ रेणु की है। हिमा-, हिमालय की पुकार, ये किसकी है, जयप्रकाश भारती। गोदान, ये तो मुंशी प्रेमचंद की सभी को याद होगा। क्या है मुंशी प्रेमचंद जी की? गोदान उपन्यास है। सेवा सदन क्या है, मुंशी प्रेमचंद जी की ही है। उसके बाद क्या है, सेवा सदन। उसके बाद इंदुमती, इंदुमती किसकी है, किशोरी लाल गोस्वामी, ये भी इम्पोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट भाई साहब इंदुमती। उसके बाद परीक्षा गुरु आ गया, परीक्षा गुरु किसका है, आप लोग कमेंट करिए जल्दी से जल्दी। लाला श्री निवास किसकी है परीक्षा गुरु, लाला श्री निवास परीक्षा गुरु है भाई साहब लाला श्री निवास। इंदुमती किसकी है, किशोरी लाल। और परीक्षा गुरु क्या है, हिंदी का प्रथम उपन्यास है। क्या है, प्रथम उपन्यास है, उपन्यास, प्रथम उपन्यास भी ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, हिंदी का प्रथम उपन्यास क्या है, तो आपको लिखना होगा परीक्षा गुरु। तो अगले तीन क्वेश्चन और बचे हुए हैं, देखिए अट्ठाईस नंबर क्या है, रामचंद्र शुक्ल, किस चिंतामणि, चिंतामणि के रचयिता कौन है, रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कंकाल के कौन है भाई साहब, जयशंकर प्रसाद, सबको पता होगा। और उसके बाद है हमारा नहुस, अगला क्या है, नहुस। नहुस भाई अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किसकी है, गोपाल चंद्र गिरधर दास, गोपाल चंद्र गिरधर दास। ये क्या है, ये क्या है भाई साहब, आप लोग बताइए जल्दी से, नहुस क्या है जल्दी से बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये प्रथम नाटक है हिंदी का। अगर क्वेश्चन आ जाता है कि हिंदी का प्रथम नाटक क्या है, तो आपको लिखना होगा नहुस।
तो ये जितनी रचनाएं मैंने आपको कराई हैं दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद करना मत भूलना, इनको एक अलग कॉपी में लिख कर रख लेना ताकि आपका जब बोर्ड एग्जाम हो तो आप इसको एक बार देख कर जा सकें। और अगर आप इन रचनाओं को देख कर जाते हैं तो रचनाएं आपकी नहीं छूटेंगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jay Hind, जय भारत।